हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं राजकुमार सिंह आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, रेलवे ने अपने जूनियर इंजीनियर के एग्जाम की डेट दे दी है, जो कि दिसंबर महीने में होने वाला है। तो आप लोग कई बार इस बात को लेकर परेशान हो जाते हो कि सर किस सब्जेक्ट को पहले पढ़ें, किसको बाद में पढ़ें, तैयारी करें कैसे। तो उसी की चर्चा मैं करने आया हूँ। जो रेलवे का एग्जाम आपका होगा वो दो स्टेप में होगा, स्टेज वन और स्टेज टू, या सीबीटी वन और सीबीटी टू। जो सीबीटी वन का एग्जाम होगा वो पूरा का पूरा नॉन टेक्निकल होगा, उसमें आपका टेक्निकल का कुछ भी नहीं आने वाला है, जिसमें मैथमेटिक्स के 30 सवाल रहेंगे 30 नंबर के, रीजनिंग के 25 सवाल 25 नंबर के, जनरल अवेयरनेस के 15 सवाल और जनरल साइंस यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के 30 सवाल। मैथ्स 30, रीजनिंग 25, जनरल अवेयरनेस के 15, साइंस फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के 30। टोटल सवाल कितने हो गए? 90। टोटल सवाल कितने हो गए? 100। टोटल 100 सवाल हो गए आपके। 100 सवाल 100 नंबर के, 90 मिनट का टाइम, 100 क्वेश्चंस, 100 मार्क्स, 90 मिनट, यानी 90 मिनट में 100 सवाल आपको करने हैं। सीबीटी वन का एग्जाम होने के बाद आप अगर सीबीटी वन को क्वालिफाई करोगे तब आप सीबीटी टू में बैठोगे। सीबीटी वन जो है क्वालिफाइंग नेचर का ही रहेगा। इसका मतलब यह है कि आपके जोन की, आपके कैटेगरी की जो भी कट ऑफ डिसाइड की जाएगी, अगर आप उस कट ऑफ के बराबर या उससे ज्यादा कुछ भी नंबर ले आते हो तो आप क्वालिफाई रहोगे। मान लीजिए कट ऑफ जितनी गई, आप उस कट ऑफ के बराबर नंबर ले आते हो तो आप क्वालिफाई कर जाओगे। 20 नंबर एक्स्ट्रा ले आते हो कोई फायदा आपको नहीं मिलेगा, क्वालिफाई तो आप करोगे ही, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप कट ऑफ से अगर 20 नंबर ज्यादा, 15 नंबर ज्यादा, 10 नंबर ज्यादा ले आते हो तो आपको कोई बेनिफिट मिलेगा, बेनिफिट नहीं मिलेगा। जो कट ऑफ आपके जोन में जाएगी उस कट ऑफ के बराबर अगर आप नंबर ले आते हो तो ठीक है, उससे कम ले आओगे तो सीबीटी टू में बैठने का मौका नहीं मिलेगा। कट ऑफ से कितना भी ज्यादा नंबर ले आओगे उसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, ले आओ उसमें कोई बुरी बात नहीं है। तो ये सीबीटी वन की कहानी है। और सीबीटी टू की जो कहानी है, 15 सवाल आएंगे जनरल अवेयरनेस के, फिजिक्स केमिस्ट्री के आएंगे 15 सवाल, basics of computer and application के आएंगे 10 सवाल, इन्वायरमेंट के 10 सवाल और टेक्निकल के 100 सवाल। यानी अगर आपकी ब्रांच इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिकल के 100 सवाल, मैकेनिकल है तो मैकेनिकल के 100 सवाल, सिविल है तो सिविल के 100 सवाल। Rrb je में अगर आपकी ब्रांच कंप्यूटर साइंस है या आपकी ब्रांच इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है तो आप इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का ही बैच ज्वाइन करेंगे careerwill App पे। कई बार सीएस और आईटी ब्रांच वाले परेशान रहते हैं, सर हमारा कौन सा बैच होगा। वह तो, तो कंप्यूटर साइंस का और इलेक्ट्रॉनिक्स का सिलेबस तो नॉर्मली अलग अलग होता है गेट के हिसाब से अगर देखा जाए या वैसे देखा जाए तो। बट रेलवे जेई में जो टेक्निकल का पेपर होगा वो इलेक्ट्रॉनिक्स का, कंप्यूटर साइंस का और आईटी का, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ब्रांच का सेम होगा। इलेक्ट्रॉनिक्स में ही प्रोग्रामिंग का काफी हिस्सा है, माइक्रो कंट्रोलर है, ये सब है, वो कंप्यूटर साइंस वाले पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले पढ़ते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स में, कंप्यूटर साइंस में और आईटी में टेक्निकल का पेपर सेम मिलेगा। तो 100 नंबर का टेक्निकल है, बाकी ये देख पा रहे हो आप। इन्वायरमेंट भी पढ़ना होगा 10 नंबर का, कंप्यूटर भी आएगा 10 नंबर का, फिजिक्स केमिस्ट्री आएगी, बायो नहीं आएगी इस बार, बायो नहीं आएगी सीबीटी टू में।
तो आप पढ़ोगे कैसे? अगर आपको लगता है कि आपका सीबीटी वन का पूरा का पूरा हिस्सा तैयार है, अगर आपको लगता है कि मैथ्स तैयार, रीजनिंग तैयार, ये तैयार, ये तैयार, सब कुछ तैयार है, तो थोड़ा थोड़ा आप टेक्निकल को पढ़ते रहो और थोड़ा थोड़ा इन्वायरमेंट या कंप्यूटर जो है उसको पढ़ते रहो। अगर आपने इन्वायरमेंट कभी नहीं पढ़ा तो थोड़ा थोड़ा इन्वायरमेंट पढ़ो, कंप्यूटर कभी नहीं पढ़ा थोड़ा थोड़ा कंप्यूटर पढ़ो और टेक्निकल पढ़ो। अगर आपका सीबीटी वन पूरा तैयार है तो, और साथ साथ सीबीटी वन का रिवीजन करते रहो। कब? जब सीबीटी वन आपका पूरा अच्छे से तैयार है, टेस्ट में आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं, बस रिवीजन करना है तो रिवीजन करते रहो और थोड़ा थोड़ा सीबीटी टू का पढ़ते रहो। ये मैं मान के चलूंगा कि आप सीबीटी वन क्वालिफाई कर जाओगे अगर सीबीटी वन अच्छे से तैयार है तो। और अगर आपका भी सीबीटी वन ही तैयार नहीं है, सीबीटी वन में ही आप स्कोर नहीं कर पा रहे हो, टेस्ट वगैरह देते हो तो, या कई सारे टॉपिक हैं जो आपने पढ़े ही नहीं है या भूल गया है, तो पहले सीबीटी वन का जो सब्जेक्ट है उसको रिवाइज करो, उसका नोट्स आपने बना रखा होगा या पीडीएफ से आप पढ़ रहे हो तो पीडीएफ से पढ़ो। जैसे भी है पहले सीबीटी वन को पढ़ो कि साइंस तीस नंबर की है, साइंस छोड़ करके टेक्निकल मत पढ़ने लग जाना। साइंस तीस नंबर की है तो इसको पूरा अच्छे से चार्ट डालो। जनरल अवेयरनेस पढ़ो पंद्रह नंबर की आएगी, रीजनिंग पच्चीस नंबर की, मैथमेटिक्स तीस नंबर का। मैथमेटिक्स के सारे टॉपिक जो आपका सिलेबस होगा, आप सिलेबस तो देख ही लोगे पीडीएफ में। मैथमेटिक्स पूरा सारा टॉपिक अच्छे से पढ़ना, रीजनिंग सारा टॉपिक अच्छे से पढ़ना, जनरल अवेयरनेस के पंद्रह सवाल और जनरल साइंस के तीस सवाल, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से। जब आप ये सारा टॉपिक तैयार कर लो और अभी सीबीटी वन का एग्जाम नहीं हुआ है तो इसके रिवीजन करो, इसके टेस्ट दो, ठीक। और वो सब भी हो गया तो थोड़ा थोड़ा आप सीबीटी टू का ट्रेड वगैरह या ये सब हिस्सा पढ़ सकते हो। और अगर इसी में डाउट है, इसी में नंबर नहीं आ रहे, यही भूल जा रहे हो कि सर जनरल साइंस में केमिस्ट्री भूल जा रही है, फिजिक्स के न्यूमेरिकल नहीं हो रहे हैं, तो पहले इसको अच्छे से तैयार करो। क्योंकि पिछली बार जब Rrb je की वैकेंसी आई थी, एक से एक ऐसे धुरंधर थे जो टेक्निकल में बहुत शानदार थे, मगर वो सीबीटी वन की जो बाधा है उसको पार ही नहीं कर पाए। और जब रिजल्ट आया सीबीटी वन का तो फिर बहुत उदास और मायूस हो गए वो बच्चे। इसलिए सीबीटी टू में कई बार बहुत अच्छे बच्चे जो टेक्निकल में नहीं थे वो क्वालिफाई कर गए, क्योंकि सीबीटी टू में वही बच्चे पहुंचे और सीबीटी वन में अच्छे थे, सीबीटी वन को क्वालिफाई किए। और बहुत अच्छे टेक्निकल वाले बच्चे सीबीटी टू तक पहुंच ही नहीं पाए थे। जो बच्चे टेक्निकल में बहुत अच्छे थे वो सीबीटी टू तक पहुंच ही नहीं पाए थे, इसलिए एक एवरेज नॉलेज वाला बच्चा भी सीबीटी टू में क्वालिफाई कर गया था। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है कि सारा ध्यान टेक्निकल पे लगा देना है, लगाना है जब सीबीटी वन का एग्जाम हो जाए तब। अभी सीबीटी वन का जो सिलेबस है आप उसको अच्छे से पढ़िए, एक एक चीज को पॉइंट वाइज सिलेबस देखिए, क्या क्या सिलेबस में दे रखा टॉपिक, उस टॉपिक को खत्म करिए। और फिर जब सीबीटी वन का एग्जाम हो जाए तो रिजल्ट का वेट करोगे क्या? अगर पेपर अच्छा हुआ है आपको पता है तो आज एग्जाम खत्म हुआ, एक दिन गहरी सांस लो, सो, और फिर अगले दिन से तैयारी स्टार्ट कर दो। और पेपर खराब हो गया आपका बहुत, तो आपको पता चल जाएगा फिर क्या है सीबीटी टू की तैयारी करनी है, फिर नए सिरे से तैयारी का प्लान बनाना आप, ठीक है। तो ये नहीं कि रिजल्ट आ जाएगा सीबीटी वन का उसके बाद तैयारी स्टार्ट करेंगे। रिजल्ट आ जाने के बाद कई बार पेपर में टाइम नहीं रहेगा टेक्निकल सीबीटी टू के पेपर में। पिछली बार तो टाइम मुझे लग रहा है सीबीटी वन का जब रिजल्ट आया था और सीबीटी टू का एग्जाम हुआ था, हार्डली बीस दिन का टाइम मिला था।
तो इस बार मैं मान चलता हूँ चलो एक महीने का टाइम मिल जाएगा रिजल्ट आने के बाद, और पहले का डेढ़ दो महीने का टाइम। तो आप सीबीटी वन तैयार कर लो और पेपर देने के बाद सीबीटी टू में लग जाना। अब सीबीटी टू में लगने का मतलब है कि ऐसा अगर आपने टेक्निकल बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है कभी, एकदम जीरो है, तो इसमें टाइम लगेगा पढ़ने में, इतने सब्जेक्ट हैं, इतना सिलेबस है, और इसको बिना अच्छे से पढ़े आपकी नैया पार नहीं होने वाली है, मान लो आप, ठीक है। और अगर आप इन बैचेज की तलाश में हो तो इन चारों ब्रांचेज के बैच careerwill App पे जेई के चल रहे हैं, सीबीटी वन प्लस टू। अगर आपको चाहिए कि सर हमें केवल टेक्निकल का बैच चाहिए तो भी ले लो, क्या दिक्कत है। इसमें नॉन टेक्निकल पूरा का पूरा रिकॉर्डेड डाला गया है, वो कॉम्प्लीमेंट्री है आपके लिए। नहीं पढ़ना है मत पढ़ो, पढ़ना है पढ़ो, क्योंकि अगर केवल टेक्निकल का भी बैच आएगा तो फीस इससे कम नहीं रहने वाली है जितनी इस बैच की फीस है। कितनी फीस है इस बैच की? इस बैच की फीस है उनतीस सौ निन्यानवे, वैलिडिटी एक साल डेढ़ साल है। जब से आप इस कोर्स में एडमिशन लोगे आपको वैलिडिटी डेढ़ साल मिलेगी, यानी अगर आप आज एडमिशन लेते हो तो इस बैच में वैलिडिटी डेढ़ साल मिलेगी। तो जितने भी मेरे बैचेज हैं careerwill App पे, उन सारे बैचेज में आप एडमिशन जब भी लोगे आपको पूरी वैलिडिटी डेढ़ साल मिलेगी, ठीक है। अगर आपको लग रहा है सर बैच एक महीना दो महीना पुराना हो गया है, अब एडमिशन लेंगे तो हमारा दो महीने का टाइम कम हो जाएगा, नहीं, वो लास्ट में आपकी वैलिडिटी बढ़ जाएगी आप अगर लेट एडमिशन लेते हैं तो, ठीक है। फीस उनतीस सौ निन्यानवे है टेक प्लस नॉन टेक दोनों की। आप ये इंतजार मत करना सर केवल टेक्निकल का बैच आएगा तो फीस कम रहेगी, केवल टेक्निकल का बैच आएगा तो भी उसकी फीस कम नहीं रहने वाली है। तो आप इस बैच को लीजिए और यहाँ से अपनी तैयारी को स्टार्ट करिए। एक ऐसा बैच है जिसमें टेक्निकल और नॉन टेक्निकल बहुत शानदार तरीके से कवर कराया जाएगा। इलेक्ट्रिकल के जो टॉपिक्स होंगे, मैं जो इलेक्ट्रिकल के बच्चों की बात करूं उसमें ज़्यादा टॉपिक मैं कराऊंगा, मेरा नाम राजकुमार सिंह है। और सिविल के जो टॉपिक्स होंगे उसमें योगेश सर हैं, आलोकनाथ झा सर हैं, हिमांशु मारवा सर हैं, अपूर्व सर हैं, वो लोग सिविल की फैकल्टीज हैं। मैकेनिकल की मैं बात करूं तो आलोक झा सर हैं, हिमांशु मारवा सर हैं, बिकी सर हैं, नरेंद्र सर हैं, इन लोगों ने मैकेनिकल का टॉपिक कंप्लीट किया। इलेक्ट्रॉनिक्स में अविनाश सर और मैं, तो ये टीचर्स हैं। और नॉन टेक्निकल का जो वीडियो है वो careerwill के जो टीचर्स हैं उनकी वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप वहां से पढ़ सकते हैं। अगर आपको बैच ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो आप क्या करोगे, आप ऐप खोलना, ऐप में सबसे नीचे एक बैच का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करना और बैच पे जब क्लिक करोगे तो ऊपर कई सारे सेक्शन दिखेंगे, एसएससी, बैंक, टीचिंग। वहीं थोड़ा और दाएं साइड आप जाओगे तो JE, ITI and railway exam, railway exam की एक कैटेगरी आपको दिखेगी। क्या दिखेगी? कैटेगरी। उस पर क्लिक करना आप, उस पर जैसे आप क्लिक करोगे, पहले बैच पे क्लिक करना, फिर इस पर क्लिक करना, ये ऊपर दिखेगा, फिर क्लिक करना तो जितने भी बैचेज दिखेंगे आपको उनमें से जो भी बैच आपको ज्वाइन करना होगा उस बैच पे क्लिक करना। बैच की एक इंट्रो वीडियो होती है, इंट्रो वीडियो देखना जिसमें बैच की सारी जानकारी दी गई है, और उसके बाद आप बैच को परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो आपको एग्जाम पैटर्न भी बता दिया गया, आपको बैच में क्या-क्या मिलने वाला है। आपको टेक्निकल सब्जेक्ट मिलेगा, रीजनिंग मिलेगी बैच में, मैथ मिलेगी, साइंस मिलेगी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो जिसमें रहेगी आपकी, उसके बाद जनरल स्टडीज मिलेगी, उसके बाद basics of environment and pollution control मिलेगा, बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर यानी कंप्यूटर भी मिलेगी, पर्यावरण यानी इन्वायरमेंट भी मिलेगा, general studies and history polity भी मिलेगी, साइंस फिजिक्स केमिस्ट्री बायो मिलेगी, मैथ रीजनिंग मिलेगी, टेक्निकल मिलेगा। तो क्या नहीं मिलेगा सर?
क्या नहीं मिलेगा सर? पढ़ाई के लिए जो जज्बा है वो नहीं मिलेगा बैच ज्वाइन करने से। वो बैच, बैच को पढ़ने के लिए जो जज्बा चाहिए वो जज्बा आपको अपने अंदर खुद से पैदा करना होगा, वो मोटिवेशन आपको खुद से पैदा करना होगा। वो कोई कोचिंग, कोई टीचर, कोई बैच वो आपके अंदर नहीं पैदा कर सकता। कुछ चीज़ें हैं जो आपको अपने अंदर ही पैदा करनी होंगी और अगर आपने उसको अपने अंदर पैदा कर लिया, अगले दो महीने का जो टाइम बचा हुआ है आपने ढंग से पढ़ाई कर ली तो बहुत मुश्किल नहीं रहेगा। मैं बता दूं, ये सारी बात हिम्मत और हौसलों की होती है। अगर आपने अब तक पढ़ाई बहुत अच्छे से नहीं की है और सीबीटी वन का एग्जाम आप देना चाहते हो, अगर आप इस दो महीने ढंग से पढ़ ले जाओगे तो पूरी उम्मीद आप सीबीटी वन क्रैक कर सकते हो। और आपका दिमाग ठीक ठाक काम करता है, आप ठीक ठाक थोड़ा तार्किक तरीके से सोच पाते हो, तो आप दो महीने भी पूरी कोशिश कर कर पढ़ोगे तो सीबीटी वन का एग्जाम आप क्रैक कर सकते हो। और सीबीटी वन के बाद आप सीबीटी टू की तैयारी फिर स्टार्ट करोगे तो सीबीटी टू में अगर आपने ट्रेड को अच्छे से पढ़ लिया, मैथ रीजनिंग तो आप पढ़ के जा ही रहे हो सीबीटी वन के लिए, तो आप सीबीटी टू को भी क्रैक कर सकते हो। तो आपको ये नहीं सोचना कि दो महीने का टाइम बहुत कम है। टाइम कम तो है, लेकिन अगर आप शिद्दत से हाई इफिशियंसी से पढ़ोगे तो नॉर्मली आप जितना छह महीने, सात महीने, आठ महीने में पढ़ते हो उतना ही आप दो महीने में पढ़ ले जाओगे। जितना एक साल में पढ़ते हो उतना आप दो महीने में पढ़ ले जाओगे। लेकिन आपके जितने भी डिस्ट्रैक्शंस हैं सबको बंद करना पड़ेगा। फोन से किसी लड़की से बात करते हो बंद कर दो, व्हाट्सएप पे बेकार का टाइम बर्बाद करते हो उसको बंद कर दो, यूट्यूब पे बेकार चीज़ें देखते हो उसको बंद कर दो, दोस्तों से गॉसिप करते हो फोन पे या चाय की टपरी पे, वो सब बंद कर दो, ख्याली पुलाव जो पकाते हो वो सब बंद कर दो। वैकेंसी बहुत कम आई है रेलवे में, वैकेंसी इतनी कम क्यों आ रही है? अरे जो आई है वो आई है, अब उस वैकेंसी को बढ़ाने का तरीका आपके हाथ में नहीं है। अभी आपको क्या करना है, पढ़ना है। तो जितने भी डिस्ट्रैक्शन वाले थॉट्स हैं उन सबको हटाओ, दिमाग को फोकस्ड रखो, यूनिडायरेक्शनल रखो और दो महीने पढ़ो। Maths, reasoning, physics, chemistry, bio के अलावा दिमाग में कुछ आना ही नहीं चाहिए। देखो आप दो महीने बहुत कुछ कर ले जाओगे। और मैं कह रहा हूँ सिलेक्शन नहीं भी हुआ सीबीटी वन में तो जो अगला एग्जाम होगा RRB JE का उसमें देना। रेलवे ने तो कहा है कि हम हर साल कैलेंडर देंगे, हर साल वैकेंसी निकालेंगे रेलवे की, और कैलेंडर उन्होंने दिया भी आज, ठीक है। तो देखते हैं वैकेंसी हर साल आती कि नहीं आती, बट कहा तो है उन्होंने। तो हर साल वैकेंसी आएगी तो आपकी तैयारी बेकार थोड़ी जाएगी। अगर थोड़ी बहुत कमी रह गई जिसकी वजह से सिलेक्शन नहीं हो पाया तो ये आपकी तैयारी अगली बार रंग लाएगी, ठीक है। तो आपको पूरी शिद्दत से तैयारी करनी है और बैच अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप बैच Careerwill App पे ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको अगले दो महीने में अपनी जो जो कमजोर कड़ियां हैं उस पर काम करके एग्जाम में बैठना है, अपने लिए एक नौकरी हासिल करनी है और एक सुनहरा भविष्य हासिल करना है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी की कहानी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए नमस्कार।